बेलकम फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी PBRS study की प्रिकी math class में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत हैं जी हैं जैसे आप सभी जानते हैं पूरे आल इंडिया में PBRS study basic math के लिए जाना जाता है लेकिन अब हम आपको कुछ ऐसे tricks देंगे जो कि आपके लिए बिलकुल ही फायदे मंद होने वाले हैं चाहे आप test seated की परिक्षा देने वाले हैं चाहे तो RRB NTPC, RRB Group D या फिर SSC, CGL या railway, buying कोई भी परिक्षा जो भी आप देंगे सभी के लिए महत्वपुर्ण होगा कुछ common chapter सामिल करेंगे आज के topic में जैसा आपने thumbnail में देखा प्रतिसता के सवाल करेंगे और प्रतिसत के सवाल लगभग सभी परिक्षाओं में आते हैं है ना तो चलिए आगे बढ़ते हैं सवाल कुछ इस तरह से अगर आएगा तो आप कैसे करेंगे ध्यान देजिएगा वैसे लगभग सभी लोगों को आता है लेकिन परिक्षा में आप लोग गड़बर कर जाते हैं मतलब टाइम भी जाता आपके कोईश्य नहीं हो पाते हैं इसी बात को देखते हुए हम इसको आपको दिखा रहें रभी की मासीक आय आय मतलब जानते हैं इंकम तीन हजार रुपई से बढ़ करके पांच हजार रुपई हो गई पहले वो तीन हजार रुपए पाता था आप भाई माहगाई बढ़ रही तो आए भी बढ़ जाएगी वो बढ़के पांच हजार रुपए हो गई तो कहरा बताईए उसकी मासिकाय में कितना प्रतिसती की ब्रिद्धी हुई कैसे ग्याद करेंगे बताईंगे अगर हम जिए कितना प्रतिसती ब्रिद्धी हुई तो काफी लंबा हो गागा पहले इसका आप क्या करेंगे विजिस sólo निकालेंगे पीर गुड़ा 100 बस यही आपकी ट्रिक है लिख लीजिए याद कर लीजिए गा प्रतिसत बृद्धी बराबर बृद्धी गुड़े मूल मान बटे 100 इसी में मान रख दीजिए बस आपका उत्तर जो है वो आपके सामने आ चुका है तो प्रतिसत बृद्धी बराबर देखे बृ 5,000 हो रहा मतलब 2,000 के बृद्धी हो रही है तो आप यहां रख देंगे 2,000 मूल मान कितना था 3,000 रुपया क्योंकि 3,000 से बढ़ रहा है और यह 100,000 हो गया 2,0 काट दो भाई हो गई बात बराबर अब लेकिन क्या होगा भी 1,0 से यहां 1,0 से यहां काट दीजिए यह आप का आज आएगा 200,000 बटर 3,000 ओप्शन में देखिए कहीं है नहीं है सही बटे में है, सही बटे मतलब जानते हैं वो भाग करके आता है तो यह 3 से काट दो ना 200 को, यह 3,18 गटा ने पाया 2, उदा लिया 0, 3,18 और यह 2, 2,6,6 बटे 3, बट उसके पहले आप इसमें कुछ कर सकते हैं है क्या, 66 साई 2,23 आरा ना यह, हो गया आपका अंसर, समझ गए, कोई कन्फ्यूजन नहीं होनी चाहिए, बहुत ही आसान ट्रिक है बाबू, है ना इजी अगर कोई कन्फ्यूजन है तो निसंकोच आप बोल सकते हैं, बिल्कूल आप सिक्वा सिकायत कर सकते हैं कोई भी आपको दिक्कत मैसूस हो रही अगर एक भी 32 आप बोल सकते हैं, ठीक है, तो अगर कोई दिक्कत नहीं है तो फिर हम आगे बढ़ चलते हैं, अगले सवाल की ओर आप लोग जल्दी से इसका अंसर बताइए, रभी की मासी काय जो तीन हजार रुपया बढ़ा रहे थे ना, यहाँ पर रभी की जगा पर मान लीजिए कि मैंने कर दिया क्या, रेसम अब रेसम की मासी काय जो है, वो तीस हजार रुपया से बढ़ रही है, याद रखियेगा, तीन हजार नहीं काम चलेगा, अब यह तीस हजार है, तीस हजार से बढ़ करके कितना हो रही है, यह पचास हजार हो जा रही है, तीस हजार रुपया से बढ़ के पचास हजार परतिसत दूसरा है चाचछट सही तीन बटा दो परतिसत तीसरा है नौ सही एक बटा आठ परतिसत चौथा है नौ नौ दीज जल्दी से कमेंट करें पहले कितना आय थी ऐसे लिख लेंगे पूरबाइक क्वल 30,000 रुपया तीन हजार नहीं थी वर्तमान आय कितना है 50,000 रुपया तो बृद्धी निकालेंगे आप ये तो मैं आपको थोड़ा बेसिक बता दे रहा हूँ तो ये 50,000 माइनस 30,000 इक्वल कितना आएगा बृद्धी 20,000 आएगा मतलब आय में कितने की बड़ोत्री हुई 20,000 रुपया की तो परतिसत में कैसे बतलेंगे आप जानते ही न परतिसत बृद्धी बराबर क्या होता है बृद्धी अपान मूल माने 200 है न तो रख अभी आपने छोटी से ट्रिक देखा था उसको भी लगा दीजिए वीडियो को पीछे करके इसको देखना है तो देख लीजिए 20,000 आया है वो तो आप सब वैसे वेर मान लगा सकते है तो ये ट्रिक होती आपकी परतिसत बृद्धी इक्वल बृद्धी अपान क्या मूल म मूल मान मतलब जो पहले था और गुड़ा 100 तो बृद्धी कितने की हुई है 20,000 की हुई है ना मूल मान कितना था पहले 30,000 था और गुड़ाइ कर दिजिए 100 इसको भाग दे लिजिए गा जैसे अभी मैने क्या आप मैनी करने वाला मुष्क या गई क्योंकि पाईला सवाल आपने देख लिए आगर नहीं आया तो कंफ्यूज मत होईएगा अरे भाई ये ऐसे काड लिजी रही है लिजी है दो जीरो जीरो यह और कट गया क्या आया दो सो बटे तीन तो फिर आ रहा ना कितना आ रहा है दो सो बटे तीन हमारे समत से कि फिर वही आएगा उत्तर है ना कोई कंफ्यूजन है तो निशन कोच आप कमेंट कर सकते हैं अगला सवाल देखी आपके सामने दिख रहा है संख्या साथ जो है वो संख्या 40 से कितना पत्सत कम है सही है नहीं सही है संख्या 40 संख्या 60 से कितना पत्सत कम है ये सही है समझ गए मतलब कि जो ये 40 है ना बाबु ये 40 ये 60 से कितना पत्सत कम है सिंपल सी बात है 60 जादा 40 कम है लेकिन कितना पत्सत कम है जैसे कहा जाए कि रम्मन का जो नंबर है वो रुची के नंबर से 45 नंबर जादा है तो उनके पापा ने पुछा कि बताओ कितना परतिसत जादा है तो परतिसत में कैसे निकालते हैं वही जिम्पल का फर्मूला लगाते हैं ट्रिक तो यह देखिए आपकी आज की जो है ना यह ट्रिक की कलास की ट्रिक नंबर 4 हो जाएगी आप लिखेंगे परतिसत कमी इक्वल कमी अपान मूल मान और गुड़ा सो क्या लिखेंगे कमी अपान मूल मान गुड़ा सो precious यह हो गयाक कंदर कमी कितना हो रही है अरे भाई यह कम कीतना है तो बीस कम्धन कितना है 4 फbest न हमारे समय से देना यह हो गया 4 अर यह कुड़ा सो काट दीजिए एग जीरो से जीरो कट गया है घु माश्य मॉप्रिण नहीं है ची एक कटेगा है कि एक लेकिन के heard के काटेगी तो जहां बेडेंगे उसके पीछे से काटेंगे आ गें से घुर जाएगी तो और शूत करते लेगा और तो फुर बड़ेंगे इसको काट दीजिए 25 ca कुछ गड़पड होगा तो बताईएगा ध्यान से देखिएगा देखिए इसमें जो मूलमान है ना वो मूलमान किस पर डिपेंड है आप गवर करिएगा जो मैंने रखा है वो गड़पड है थोड़ा सा उसमें क्या है कहरा संख्या 40 संख्या 60 से कितना पर्षत कम है मतलब कहा जाए कि मोहन रोहन से कितना गश्रपड़ा है तो मूल केंद्र कौन है जिससे तुलना की जा यही वज़र से और बड़ा रहा था अब दूसे काट देंगे दस आ गया ये दो से काट देंगे तीन आ गया उपर आप गुड़ा कर लेंगे तो 10 का 10 में 100 वटा 3 और जब आप भाग करेंगे सव में 3 से तो यह तीन तरीका नौ एक आएगा फिर जीरो और तीन तरीका नौ एक आएगा यानि कि ताइंती सही एक वट्टा तीन पतिसत अप्सन नमबर बी सही है लिख लिए जल्दी से लिख लिजिए फिर मैं आपको एक सवाल इसी तरह का सेम तू सेम दिखाता हूँ उसका जबाब आप सभी लोग देंगे कोशिस करने वालों की कभी हार नहीं होती जी हाँ ट्राइं तो करिए ना हो गया बिल्कुल आमन कुमार जी राइट बिल्कुल सही हाँ ठीक है बिल्कुल सही है ठीक है ठीक है ठीक है बिल्कुल ठीक है बस अब एक सवाल और आगे जल्दी से बताईए कुश्चन नमबर आज काईए चौथा पाच्वा जो भी नमबर है आप कोई भी नमबर लिख लीजिए लिखिए संख्या बहत्तर से अठारा घटाने पर कितना आएगा चववन आता है बिल्कुल सही है संख्या बहत्तर से अठारा घटाने तो चववन आएगा तो बताईए बहत्तर चववन से कितना पातिसात अधीक है समझ गये कि नहीं बिल्कुल सवाल थोड़ा सा गुमाया गया है बस अप्सन नमबर पहला जो है वो वो 20 परत्सत है 10 परत्सत है 45 परत्सत है और 39 है आएसे सवाल आते हैं नचा गुमा के जो आप कन्फ्यूज हो जाते हैं पेपर में आपके किताब का सवाल सिंपल सा सब नहीं मिल जाता ना कुछ ही सवाल मिलते हैं, बस बाकी के सभी सवाल नहीं मिलते हैं, अगर सभी मिलने लगेंगे तो सब लोग कर लेंगे न वैसे, जल्दी से बताईए, संक्या 72 से 18 गटाने पर 54 आता है, तो संक्या 72 चाउवन से कितना परतिस्याता दीखा है, जल्दी करें, सभी के कमेंट्स अगें, चले हम बताते आगें, ठीके देखिए, सिंपल सी बात है, आप सभी जानते हैं, कि पहले संक्या कितनी थी? बाहतर थी, पिर कितना हो गई? चाउवन हो गई, बाहतर चाउवन से कितना पर्थसत क्या है? अधिक है, मतलब मूल संक्या कौन सी है? 54, क्यू़कि इसी स तुल्ला की जा रही है है ना तो आप क्या करेंगे मूल संख्या ये रखेंगे वो कितना पर्चाद अधीक है लगा देंगे पर्चाद बृधिवाला जो भी आपने लगाया था गटाने के बाद कितना आएगा इसमें से 18 सिंपल में दिया भी है आपको 18 रख देंगे नीचे चववन रख देंगे चववन गुड़े सा हो जाएगा और आपका उतर लगभग वही फिर से आएगा समझ गए तो एक सवाल और आगे देखिएगा बिल्कुल परिसान मत होईएगा ठीक है ना एक सवाल और आपकों देते हैं बुक्स से ध्यान दीजिएगा तो ये सभी सवाल आपके सामने आ चुके हैं अब एक टाइप का आपके और भी सवाल पूछा जाता है बेइमान दुगांदार है ना अकिरबाई दुनिया में बहुत से लोग बेमानी भी करते हैं सब इमानदार ही नहीं होते हैं कोई चीज आप लेने जाते हैं तो तराजू में गड़बड करके आपको देते तो हैं वो पांच किलो का समागरी लिखी रहता है वो साड़े चार या चार किलो 200-200 ग्राम उसमें से कम होता है तो देखिए का कैसे होगा जिसे बोलते हैं तुल्टी मान या गलत मानूं होता है वेपर में अलग भग आता है जैसे एक इकजापर में देता हूँ द्यान दीजिएगा एक बेमान दुकान दार कहता है कि वहां क्रेमूल पर ही माल बेचता है परंटु वहां एक किग्रा के अल्थान पर 960 किग्रा का जूंटा पार्ट परियोग में लाता है तो पतिसत लाव क्या होगा उसका आपने देखा होगा तो हारों पर आता है भारी छूट भारी छूट पूरे 100% की छूट ऐसे तो नहीं देखा होगा लेकिन फिर भी 50% आफ आता है अक्सर आपने आनलाइन सॉफिंग में देखा होगा बिग बजार पी वियर हो गयरा में आपने देखा होगा 50% छूट 7% 80% त क्याते हैं जो कि 5,000 रूपय कीमत की है ठीक है 5,000 रूपय की है तो वो लोग क्या करेंगे मतलब उसकी रियल कीमत जो है 5,000 है अब वो लोग उस पे जो प्राइस प्रिंट करवाएंगे कितना करवाएंगे बता है वो लगभग में उस पे 6,000 या 7,000 का प्राइस प्रिंट समझ रहे ना यानि कि उन्होंने बढ़ाया कितना माल लेते हैं कि 6000 प्रिंट कराया तो उन्होंने 1000 रुपया उस पे बढ़ा करके प्रिंट करवा दिया अब भाएं उनको 500 रुपय का भिलाब अगर इसमें मिल जाएगा तो भी वह बेश देंगे तो इसमें से अगर वो कम कर देंगे छूट देंगे कस्टमर को तो उनका नुपसान थोड़ी जाएगा समझ रहे ना ऐसे होता है बाकी दुकानदार कभी वेवकूप नहीं होता है और जो कस्टमर होते हैं सोचते हैं हाँ भाई तेवहार में सब फ्री आ रहा जल्दी से सब ले लोखटा पर देखिए हुआ के सवाल बताईएगा है उततर है एक बेइ마न दुकानर कहता है कुर्षिन नमर शाटमा सबसुआ है ऐने कोई दुकानदार है तो बुरा मत मानिएगं माफ करिएगँ ए एक बेइमान दुकानदार कहता है यह से यह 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 का dire मूल है सामान बेजता है लेकिन वह एक केजी की जगह नौसो साथ ग्राम का बाड़ परियोग करता है मतलब जान रहे है वह एक किलो का समान नहीं देता किसी को नौसो साथ ग्राम देता है तीसरा चार साइज दूइबटा नौ परतिसत और चौथा है नौ नौ प्टी जल्दी से कमेंट करके बताइए समी लोग नहीं तो एक मिनिट इंतजार करिएगा उससे कमी टाइम में हम आपको इसको हल्ग राकि दिखाएएंगे ट्रिक के साथ हो गया नहीं सभी के तो मैं आपको बता दूँ इसमें ट्रिक कौन सी लगेगी जल्दी से नोट कर लीजिए अरे वही पतिसत लाब पराबर तुरुटी अपान गलत मान बुड़े सौ लगा दीजिए फटा पट ट्रिक देखिए लाब पराबर तुरुटी अइसे तो होगा ना तुरुटी बिल्कुल अपान क्या गलत मान गुड़ा सौ तो तुरुटी कितने की हो रही है बाई एक किलो में आप सभी जानते होंगे बिल्कुल सिंपल सा है लेकिन कुछ लोगों को नहीं आता है एक किलो में एक हजार ग्राम होता है लेकिन वो गड़बड़ी क्या कर रहा है? 960 ग्राम का परियोग कर रहा है मतलब वो 40 ग्राम एक किलो में गड़बड कर रहा है तो गलत मान जो है वो तुर्टी कितने का कर रहा है तुर्टी 40 ग्राम की कर रहा है तो यह 40 हो गया गलत मान मतलब वो कितना परियोग कर रहा है 960 परियोग कर रहा है से कट दीजिए नहीं कटेगा दो से कट दीजिए 248-2816 कि अरे 2-1510 इससे आप काट दीजिए किससे चार से चारदामा चालिस चारे कम चार चार्दूना आठ दो से कट जाएगा दो पंचे-दृसक खंब अनम 25 बटे 6 लेकिन इसे आप भाग देंगे फिर तो क्या होगा यानि मैं छोटा सा भाग दे लेता हूँ 25 में 6 से आप लोग भी कर लीजिए गाफ निपनी काफी में 6,24 यानि कि 4 सही 1 बटा 6 पतिसत लग भग में आएगा कितना आएगा 4 सही 1 बटा 6 पतिसत नोट कर लीजिए जल्दी जल्दी से फटा फट लिख लीजिए बिल्कुल बिना देर किये हुए कोई confusion है नी संकोच बोलिए ये सवाल जरूर आपके परिच्छा में आएगा इन में से जरूर आते हैं एक नेक सवाल पक्का है आते हैं इस तरह के सवाल आपसे पूछे जाते हैं बाबू ठीक है ना तो अगर आप सीटेट के लिए अफलाई किये हैं या फिर आर आर भी के लिए तो इन्हें कंठस्त कर लीजिए नहीं तो हो सकता है गड़बड हो जाए पेपर में आगे चले फिर अगला सवाल ध्यान दिजिएगा अगला सवाल मान लेते हैं कि कोई इससे भी अच्छा दुकानदार है दिमागदार तो उसको कितने का लाब होगा देखिए ये किसी के उपर हो सकता है हम भी दुकानदार हो सकते हैं आप भी हो सकते हैं इसलिए मैं बार-बार बोल रहा हूँ कि अगर कोई है भाई तो वो बुरा नहीं मानेगा, यह सवाल है कि एकजाम में आता, परिच्छा में आता है, आपको समझना है, ठीक है, इसमें क्या है, एक केजी की जगा है, वो 960 ग्राम का परियोग करता था ना, माल लेते हैं कि हम से ज़्यादा बड़े बैमान हो गए, और हम 900 ग्राम का बाट परियोग करने लगे, मतलब एक किलो की जगा पे 900 ग्राम का बाट परियोग करने लगे, तो लाफर्चत क्या होगा, अब बताइए, अब ही तक तुम वो एक हजार की जगा पर 960 ग्राम दे देता था, मातर 40 ग बोलूंगा ताप बोलेंगे बहुत, पता नहीं क्या क्या बोलेंगे, है ना, तो चलिए बताइए आप क्या होगा लाब पत्सत, पहला है 10 परसेंट, दूसरा है 6 सही, 3 बटा 7 पत्सत, दीफरा है 4 सही, 1 बटा 6 पत्सत, और ये है 9 नौबदी, जल्दी से कमेंट करके बता ये 8 मा का सही जबाब क्या होगा, फटा फट कमेंट करें बिना देर किये हुए, सभी लोग कमेंट करेंगे, होगे सभी क्या अंसर, याद रखिए सीटर्ट की मैथ, है निकि ट्रिकी मैथ की कलास आपकी जो हर दिन कितना बज़े से होती है, राद में 8 बज़े से होती है न आप लोग बताईएगा, मैं आपको इसमें ट्रिक्या फार्मूला बता देता हूं, मान रखना भी बता देता हूं, फिर आप लोग बताईएगा, ये होगा परतिसत लाव बराबर तुरुटी अपान गलत मान गुड़ा सव, तो तुरुटी कितने की कर रहे हैं, भाई, ए सौ गराम की गड़बड़ी कर रहे हैं, है न, यहां एक किलो पहा है, एक किलो में एक जार गराम होता है, तो तुरुटी कितने की हो रहे हैं, ये सौ गराम की, गलत मान कितना परियोग कर रहे हैं, नव सौ, और ये बुड़ा हो गया, सौ, दो जीरो से दो जीरो काट दो न ग्यारा सही एक बटा नौ परतिस्यत का लाव होगा समझ गए ना लिकिन यह लाव अच्छा नहीं बाबु आ ऐसा नहीं करना चाहिए समझ गए नोट कर लिजिए स्क्रीन सार्ट ले लिजिए वीडियो को रोग करके कॉफी में लिख लीजिए नोट बना लीजिए जो मत्यों कर लीजिए आगे बढ़े फिर जल्दी करें खटा खट देर ना करें देखिए ट्रिकी मैथ आप सभी के लिए विशेस महत्तु पूर्ण होती है आप से विशेस रिकोष्ट होगी अगर नए नए जुड़े हैं और अभी तक आपने इस कलास को लाइक नहीं के बाग उना तो जल्दी से कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा जिसे कि आपको अगली कलास भी मिल सके क्योंकि आपको याद दिलाना पड़ता है है ना उमीद करते हैं आप लिख लिए होंगे अगर नहीं लिखे तो थोड़ा सा वीडियो को पीछे करके फिर से देख लिजिए आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा यह हमारी पूरी ज नोट किया तो आवा से नोट कर लीजिए इस नंबर पर अपना नाम पर इच्छा नाम लिखे भेजिएगा आपका नंबर सेब कर लिया जाएगा हमारे टीम की तरफ से तो आप वाटसप की स्टेटास में कलास की अपडेट पाएगे लेकिन चैनल को सब्सक्राइब करके न एकैडमी पर फालो करें जिससे कि आपको बर्यावरन बाल विकास मनुब ग्यान, हिंदी, अंग्रेजी, समाजी, विग्यान और सभी कलासे मिल सकें समझ रहे ना, अगर आप ये कलास फेस्बूक पर देख रहे हैं, तो वहाँ पर लिंक दी गई होगी, वहाँ से आप यूटूब पे आएं और पीडियार एस्टेटी में कम्प्लीट कोर्स पाएं अगर आप यूटूब पर देख रहे हैं, तो डिस्क्राप्शन में दी गई लिंक से आप पीडियार एस्टेटी फेस्बूक पेज को लाइक करें, जिससे आप ये कलास फेस्बूक पर भी देख सकें, ठीक है ना, और हाँ इतना ही नहीं पीडियार एस्टेटी के दूसरे यूटूब चैनल, जो की और आपके दो यूटूब चैनल हैं आप पढ़ाई से संबंधित, जिनका नाम है पीडियार एस्टेटी ग्रूपों और मैध आसान है, जी हाँ मैध बिल्कुल आसान है, इन दोनों चैनल को अगर आप सब्सक्र करके रखेंगे, तो आपको बड़े सिखाने की कंपलिट जिम्मेधारी होगी, तो मित्रों आपको पैसी लगिए क्लास, अपने विचारों को अवस्य कमेंड करिएगा, आज के लिए बस इतना ही आप सब या, इस क्लास ने आये, हमारा इतना सहयोग किया, इसके लिए आप फिर अपना ख्याल रखना, जै हिन, जै भारत!